Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं अरबी के पत्तों की एकदम नई सब्जी और इस तरह से आपने अभी तक कभी भी बना के नहीं खाई होगी। एकदम नई रेसिपी है तो पूरा वीडियो ध्यान से देखें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे मैंने अरबी के करीब आठ से दस पत्ते लिए हैं और ये पत्ते मुलायम हैं और इन्हें मैंने अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद पीछे की साइड जो डंठल वाला पार्ट होता है ना, वो मैंने कट करके निकाल दिया है। फिर हम इन्हें इस तरह से फोल्ड करके काट लेंगे पतले पतले। और यहाँ पे आप एक के साथ करीब चार से पाँच पत्तों को फोल्ड करके काटेंगे ना तो बहुत ही आसानी से आप काट पाएंगे। और जितना ही आप इन्हें फाइन चॉप करेंगे ना, रेसिपी आपकी उतनी ही अच्छी बनेगी। तो देखिए मैंने इस तरह से कट कर लिया है और जो सारे पत्ते हैं ना उन्हें भी मैं इस तरह से कट कर लूँगी। तो आप चाहें तो आप कैंची से काट सकते हैं, यानी कि सीजर से या फिर नाइफ से भी काट सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इन्हें कट कर लिया है। अब हम इन्हें दोबारा से इस तरह से एक बार और कट कर लेंगे ताकि ये फ़ाइन हो जाएं। और आप इन्हें चॉपर में चॉप नहीं करिएगा, आप इन्हें नाइफ से या फिर सीजर से ही काटें। तो बस यहाँ पे मैंने कट कर लिया है इन्हें। और अब मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़े साइज़ का प्याज। तो प्याज को भी हम इस तरह से पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, कौन सी सिटी से देख रहे हैं, अपना नाम और अपनी सिटी का नाम मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि मैं आपको thank you बोल सकूं। तो यहाँ पे इस प्याज को भी हम इसमें बारीक बारीक काट के ऐड करेंगे। और प्याज को भी हमें लंबाई में ही कट करना है, तो लंबे स्लाइस हों और पतले होने चाहिए। तो देखिए इन्हें मैंने कट कर लिया है। और अब हम यहाँ पे जो हमारे अरबी के पत्ते हैं इन्हें हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी पिछली वीडियो का thank you जाता है मैक्सिको सिटी अमेरिका से रवि आनंद जी को, हेलेन कुलदीप जी हैं कोरापुट उड़ीसा से, और छत्तीसगढ़ से हैं नीलेश गावड़े जी, और आजमगढ़ से हैं Alam Khan ji. Thank you so much all of you. इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है आपने। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी, करीब वन फोर टी स्पून। तो ये मैंने कलर के लिए ऐड की है। थोड़ा सा यहाँ पे नमक ऐड करना है और नमक के साथ ही हम यहाँ पे करीब आधा छोटा चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर। और बस इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए क्योंकि इसमें नमक की वजह से पानी रिलीज़ होगा, तो उसी के लिए हमें इसको पहले मिक्स कर लेना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे करीब तीन छोटा चम्मच बेसन। और बेसन हमें बहुत ज़्यादा इसमें नहीं ऐड करना है। तो पहले तीन चम्मच मैंने बेसन ऐड किया है और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो अरबी के पत्ते होते हैं ना, उसमें होता है मॉइस्चर, तो उसी मॉइस्चर में जो भी इसमें बेसन ऐड किया है ना वो अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो इसे हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है हाथों से, स्पून से ना मिक्स करें, हाथों से मसल मसल के मिक्स करना है। और अब मैंने फिर यहाँ पे थोड़ा सा बेसन और ऐड किया है।
क्योंकि इसमें बेसन की अच्छी सी बाइंडिंग हो जानी चाहिए और बहुत ज़्यादा बेसन बेसन नहीं लगे तो इसीलिए हमें थोड़ा थोड़ा बेसन ऐड करना है और अच्छे से इसको इस तरह से मसल लेना है। और यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने इसको मिक्स कर दिया है और इसमें एक बूंद भी पानी नहीं ऐड करना है आपको। तो यहाँ पे देखिए इसको मैंने मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो पिंच के करीब हींग। तो बेसन की कोई भी रेसिपी बनाएं उसमें हींग ज़रूर ऐड करें, हींग से डाइजेशन काफ़ी अच्छा रहता है। तो अब हम हाथों में एक से दो बूंद पानी लेंगे और अच्छे से इस मिक्सचर को मिक्स कर देंगे ताकि ये मिक्सचर थोड़ा सा मुलायम हो जाए। और ये मिक्सचर आप देख लीजिए बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो बस यहाँ पे मैंने लिया है एक चॉपर और चॉपर में ऐड करेंगे हम करीब छः से सात कलियाँ लहसुन की और एक लिया है मैंने बड़े साइज़ का प्याज। तो प्याज को भी हम इस तरह से कट करके इसमें ऐड कर देंगे। तो प्याज आप कम ज़्यादा ले सकते हैं और मसाले भी आप जैसे खाते हैं वैसे आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और एक लिए मैंने हरी मिर्च तोड़ के ऐड की है, आप चाहें तो आप इसमें अदरक भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसको चॉप कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आप चाहें तो आप लहसुन, प्याज और अदरक को पीस के भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये चॉप हो गया है। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में मैंने करीब तीन चम्मच ऐड किया है कुकिंग ऑयल। फिर हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हींग और एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर और साथ ही हम ऐड कर देते हैं लहसुन और प्याज। तो यहाँ पे अच्छे से इसको हमें मिक्स कर देना है और तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करें वरना ये जल जाएगा। तो मीडियम हीट पे ही हमें इन मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने इसको करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और बहुत ज़्यादा हमें इन्हें ब्राउन नहीं करना है। देख रहे हैं ना, मसाला हमारा फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा सीक्रेट मसाला। तो यहाँ पे मैंने करीब दो चम्मच लिया है दही, दो से तीन चम्मच भी ले सकते हैं। और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर, जो भुने जीरे का पाउडर है। दो चम्मच लिया है मैंने बेसन और थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और ये सारी चीज़ें आप अच्छे से मिक्स करके ही इसमें ऐड करें। और अब हम इसको अच्छे से मिला देते हैं ताकि ये जो दही है ग्रेवी में जाके फटे ना। तो इसको कंटिन्यू चलाते रहें। ये सब्ज़ी फ्रेंड्स इतनी स्वादिष्ट बनती है कि अगर आप एक बार बनाएंगे ना तो आप जब भी अरबी के पत्ते लाएंगे तो इसी तरह से सब्ज़ी बना के खाएंगे। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, लगता ही नहीं कि अरबी के पत्तों की सब्ज़ी है ये। तो यहाँ पे देखिए दही ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई मसाले। तो यहाँ पे मैंने लिया है करीब आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा लिया है रेड चिली पाउडर जो काफ़ी तीखा है। तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और मसाले जले नहीं। तो यहाँ पे मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करके इसे थोड़ी देर के लिए हमें ढक के पकाना होगा।
तो यहाँ पे हम इसको ढक देते हैं और हीट को एकदम लो कर दीजिए और इसे पकने दीजिए। तो मसाले वाली कढ़ाई मैंने दूसरी गैस पे ट्रांसफ़र कर दी है। तो अब मैंने कढ़ाई में लिया है कुकिंग ऑयल, इसको मैंने गरम कर लिया है। तो तेल हमारा यहाँ पे मीडियम गरम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई हीट पे ना गरम करें। फिर हम यहाँ पे जो हमारा मिक्सचर था ना, उसके छोटे छोटे बॉल्स इस तरह से बना के इसमें हम ऐड करेंगे। आप चाहें तो आप बॉल्स की शेप दे सकते हैं, चाहें तो आप इसकी ओवल शेप दे सकते हैं, जो भी शेप आपको पसंद है। तो यहाँ पे मैंने करीब पाँच से छः इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इनको एक से दो मिनट बाद टच करेंगे इस तरह से देखिए। तो यहाँ पे हम इन्हें अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने नहीं किया है। और रेसिपी अगर थोड़ी सी भी नहीं लग रही है तो प्लीज़ इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो यहाँ पे हम इन्हें अलटते पलटते हुए गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं। तो बस इन्हें हम अब निकाल लेते हैं। बहुत ज़्यादा डार्क हमें नहीं करना है। तो इसी तरह से हम अपना दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं। और आप अगर फ्राई करके नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इन्हें स्टीम करके भी बना सकते हैं। अगर आपके पास स्टीमर है तो स्टीमर में स्टीम कर लीजिए, नहीं तो आप एक भगोने में पानी रखिए, उसके ऊपर आप जाली वाली प्लेट रखिए, प्लेट में आप थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर कर बॉल्स को स्टीम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमारी मसाला वाली कढ़ाई है ना, उसको मैंने फिर से इसी गैस पर रख लिया है और मसाला भी हमारा देखिए इस तरह से पक चुका है। और जब तक फ्रेंड्स मैंने बॉल्स बनाई थी, बॉल्स फ्राई करी थी, उस समय तक इसमें पानी थोड़ा सा कम हो गया था। तो या तो आप गैस को बंद कर दीजिए या फिर आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा पानी ऐड कर दिया था, तो हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो ग्रेवी के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड करें, जैसी ग्रेवी आपको पसंद है। तो पानी यहाँ पे करीब मैंने डेढ़ गिलास ऐड किया है और अब इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करिए। तो ध्यान रखिए नमक पहले भी ऐड किया है। तो ढक देंगे, ढक के एक बॉयल आने तक इसका हम वेट करेंगे। और यहाँ पे देखिए जो हमारी बॉल्स हैं इस तरह से बहुत ही टेस्टी लगती हैं, आप इसे ऐसे ही चाय के साथ खा सकते हैं। तो फ़िलहाल आज मैं इसकी सब्ज़ी बनाऊंगी। तो देखिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाती हैं और बेसन बेसन बिल्कुल भी नहीं लगता इसमें। तो बेसन ज़्यादा ऐड भी नहीं किया है मैंने। तो अभी देखिए यहाँ पे जो हमारी ग्रेवी है उसमें भी बॉयल आ चुका है और जैसे इसमें बॉयल आ जाता है ना, हम अपने ये बॉल्स इसमें ऐड कर देंगे एक एक करके। तो यहाँ पे मैंने करीब सात से आठ बॉल्स इसमें ऐड की हैं और दो तीन बॉल्स मैंने बचा ली हैं क्योंकि ऐसे ही खाने में बहुत अच्छी लगती हैं। तो तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए।
और अगर आपको गरम मसाला पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा ऐड कर दीजिए, क्योंकि गरम मसाला ऐड करने से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। गरम मसाला या फिर सब्जी मसाला थोड़ा सा ऐड करना है। और बस इसे अब हम ढक देंगे और करीब तीन से चार मिनट के लिए हम इसे लो हीट पे पकाएंगे। और यहाँ पे देखिए तीन से चार मिनट बाद मैंने गैस की हीट को बंद कर दिया था और हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार है। और आप देख रहे हैं ना, ये कोफ्ते थोड़े से फूल भी गए हैं, अपनी साइज़ के डबल हो गए हैं और इन्होंने ग्रेवी को अब्जॉर्ब कर लिया है। तो बहुत अच्छे से ग्रेवी को ये सोख लेते हैं, तो उसी के हिसाब से आप इसमें ग्रेवी रखें। तो अगर आप इन्हें थोड़ी देर के लिए और छोड़ देते हैं ना ठंडा होने के लिए, तो ये और ही थिक हो जाएंगे और ये ग्रेवी को और भी अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो बस यहाँ पे अब हम इसको हटा लेते हैं गैस से। थोड़ा सा इसमें हरा धनिया ऐड करेंगे और हमारे बहुत ही टेस्टी सुपर सॉफ्ट अरबी के पत्तों के कोफ्ते बनके तैयार हैं। देख रहे हैं ना, ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। तो है ना एकदम नई रेसिपी। तो यहाँ पे हमारे अरबी के पत्ते के कोफ्ते बनके तैयार हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं, फ्लेवरफुल हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं इस तरीके से। अरबी के पत्ते की सब्ज़ी तो कई तरह से बनाई जाती है, लेकिन ये रेसिपी थोड़ी सी अलग है। फ्रेंड्स, अगर आपको भी रेसिपी डिफरेंट लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब हर दिन की न्यू वीडियो के लिए। तो यहाँ पे देखिए जो हमारे कोफ्ते हैं बहुत ही सॉफ्ट हैं, तो इनके अंदर तक ग्रेवी चली गई है और ऐसा भी नहीं है कि कोफ्ते ग्रेवी में घुल गए हैं, एकदम परफेक्ट रेसिपी है। तो आप इस तरह से बनाइए। वीडियो को लाइक और Facebook पे देख रहे हैं तो Facebook पेज को ज़रूर फॉलो करें। Thanks for watching, bye bye.